अल बरूनी के साथ आए हुए इतिहासकार, उसका मैं नाम भूल रहा हूं, उतबी था या कोई और था, उसने लिखा है कि आज का जो पेशावर का इलाका है पाकिस्तान पे, उसमें पाल नरेश धर्मपाल का शासन था। और वो जब वापस गया है और धर्मपाल से बच के वो हारने के बाद भागा है, तो उसको सेंट्रल एशिया के एक किंग ने, वो भी मुस्लिम था, उसने दो तरफ से घेर लिया। और ये लगा कि महमूद गजनवी को लगा कि मैं मार दिया जाऊंगा, तो वो धर्मपाल से मदद मांगता है और धर्मपाल उसको पांच हजार घुड़सवार और दस पंद्रह हजार सैनिक भेजता है। और ये हम नहीं कह रहे हैं, उसके इतिहासकार ने लिखा है कि धर्मपाल उस चिट्ठी के साथ क्या लिख के भेजता है, ये मत समझना कि मैं तुम्हारी जान बचाने के लिए अपनी फौज भेज रहा हूं, ये मैं फौज इसलिए भेज रहा हूं कि तुम्हारी जान मैं ही लूंगा, कोई दूसरा तुम्हें नहीं मारेगा, इसलिए मैं फौज भेज रहा हूं। तो आप ये समझिए, ये जो फिल्म में कहते थे, ये हमारे यहां ये वीरता की पराकाष्ठा थी, परंतु उसके साथ साथ एक धर्म भी था। कितना इतिहास पढ़ाया जाता है, 712 मोहम्मद बिन कासिम सिंध में आता है, 1025 सोमनाथ, 300 साल का इतिहास कहां है भाई? सिंध से गुजरात आने में 300 साल, वो कहां चला गई हिस्ट्री? 1025 सोमनाथ, 1192 दिल्ली जीते, पौने 200 साल का संघर्ष कहां है भाई? ग्यारह सौ बानबे जीतने के बाद बाबर ने आकर जब राम जन्मभूमि ढहाई तो 1527, वो साढ़े तीन सौ साल का इतिहास कहां है भाई? वो संघर्ष के साथ आने का जो इतिहास, ये भारत के गौरव का इतिहास था। और मोहम्मद गोरी को अब वेस्टर्न हिस्टोरियन एक या दो बार मानते हैं, हमारे यहां माना जाता है अठारह बार हराया। जैसे ही उसने माफी मांग ली, पीठ कर ली, तो पीछे जाते हुए व्यक्ति के ऊपर अटैक नहीं किया। ये थी हमारे अंदर की क्षमता। और मैं ये भी कहना चाहता हूं।